कोरोना संक्रमण और लॉकडाउन के चलते उच्च शिक्षा पर गहरा प्रभाव पड़ा है। इसके बाद अब उच्च शिक्षा को फिर से पटरी पर लाने के लिए उच्च शिक्षा विभाग काम कर रहा है। इसके लिए उच्च शिक्षा मंत्री ने आगे की कार्य योजना को लेकर गुरुवार को प्रदेश के राजकीय विश्वविद्यालयों के कुलपति और कुल सचिवों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए संवाद किया। इसमें उच्च शिक्षा मंत्री भंवर सिंह भाटी ने कहा कि कोरोना के चलते कॉलेज एग्जाम्स स्थगित किए गए थे, लेकिन अब लॉकडाउन में छूट देने के बाद मुख्यमंत्री के निर्देशों पर कॉलेज और यूनिवर्सिटीज की परीक्षाएँ कराई जा रही हैं, जिसमें अंतिम वर्ष की सभी परीक्षाएँ आयोजित हो रही हैं। परीक्षाओं में कोरोना संक्रमण को ध्यान में रखते हुए उससे बचने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही 16 जून को ग्रीष्मकालीन अवकाश समाप्त होने पर वर्क फ्रॉम होम के तर्ज पर आगामी कक्षाओं की ऑनलाइन क्लास लगाने के निर्देश दिए गए हैं। इससे पढ़ाई भी बाधित नहीं होगी।
Rajasthan के गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स और रजिस्टर रजिस्ट्रार के साथ आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हमने एक विस्तृत चर्चा की है और जिसमें मुख्य रूप से हमारी जो विश्वविद्यालयों की शेष रही परीक्षाएँ परीक्षाओं का आयोजन और उसके साथ साथ आगामी जो शैक्षणिक सत्र है उसको हम किस प्रकार से प्रारंभ करें, इस संबंध में चर्चा की गई। और मुख्य रूप से तमाम यूनिवर्सिटीज़ को हमने ये आह्वान भी किया है, उनको निर्देश भी दिया है कि जो परीक्षाओं का, जो शेष रही परीक्षाओं का जो कार्यक्रम जो मिड जुलाई से प्रारंभ होगा, उसमें यूजी और पीजी की फाइनल ईयर की परीक्षाओं का आयोजन।